So what's up boys and girls, कैसे हो सब? इस वीडियो में मैं तुम्हें JoSAA Round 3 के लिए जो Important documents है उसकी पूरी लिस्ट बताने वाला हूं। और एक बात याद रखना कि अगर इस वीडियो को तुमने फॉलो नहीं किया और अगर कोई मिस्टेक हो गई तुमसे तो तुम्हारी सीट भी कैंसिल हो सकती है। तो इसलिए अच्छा होगा कि दो मिनट निकाल के वीडियो को पूरा देख लेना। ओके, भले ही स्पीड तुम दोगुना करके ज़रूर पूरा देख लेना। तो देखो, इस जो Important कैंडिडेट्स Important documents है इसकी लिस्ट जो तुम्हें JoSAA के वेबसाइट पे तो मिल ही जाएगी, लेकिन उससे भी कुछ एडिशनल बातें हैं जो मैं तुम्हें पहले बता देना चाहूँगा। देखो, क्लास टेंथ की तो एक पहले मैं बेसिक कवर कर देता हूँ कि कौन-कौन से documents हैं। एक क्लास टेंथ की मार्कशीट, फिर क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट, फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट। अगर तुम जनरल को छोड़ के और किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो तुम्हें वो सर्टिफिकेट देना ही होगा, बिना उसके तुम्हारा सीट कैंसिल हो जाएगा और फिर तुम एलिजिबल नहीं हो पाओगे JoSAA के किसी राउंड के लिए, समझे? तो इसीलिए category certificate is very very important, without it you will not get admission. और उसके बाद है पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट और Medical Certificate. देखो, Medical Certificate भी बहुत ज़रूरी है, बिना Medical Certificate के तुम्हारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगी और सीट कैंसिल हो जाएगी। ओके, ये पासपोर्ट, P, O, O C P I ये तुम्हारे लिए नहीं है। और उसके बाद हाँ, एक और है कि जब तुम पेमेंट करोगे तो पेमेंट करने से पहले तुम्हें एक चेक की या फिर पासबुक की फ़ोटो जो तुम्हें अपलोड करनी होगी, और उस जो तुम अपलोड करोगे उसमें चार चीज़ें मेंशन बहुत अच्छे से होनी चाहिए। और वो चार चीज़ें क्या हैं कि एक तो हो गया नेम, कि किसके नेम से है वो, और दूसरा हो गया कि उसमें अकाउंट नंबर, तो अकाउंट नंबर ये भी रहेगा, अकाउंट नंबर। उसके बाद तीसरी चीज़ हो गई I F S C number, okay, I F S C code, तीन चीज़ हो गई। और एक M I C I S C I F S number कुछ ऐसा होता है। तो ये चार चीज़ें कम से कम आपकी मैंडेटरी होनी चाहिए उस पासबुक में। ओके, और नहीं चार चीज़ हो तो तीन चीज़ भी चलेगा। वो कौन-कौन, एक नेम, उसके बाद फिर आपका अकाउंट नंबर और एक, एक आपका I F S C code. तीन चीज़ें तो मिनिमम आपको चाहिए ही चाहिए। ओके, तो ये आपको पर्सनली भी डालना होगा। तो इस चीज़ों को डालने समय एकदम माइंड बहुत ही केयरफुल रहना, कोई भी चीज़ एक भी अंक इधर से उधर नहीं हो, नहीं तो हो सकता है कि आगे तुम्हारे पैसे भी डूब सकते हैं। ओके, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद यहाँ डी एस डोमिसाइल सर्टिफिकेट लिखा तो गया हुआ है, लेकिन अपलोड करने के लिए मांगा नहीं जाता है। ओके, फिर एक बहुत मेजर डाउट आती है बच्चों को कि स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी प्रूफ में क्या डालना है। तो देखो, स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी प्रूफ में, प्रूफ में JoSAA के ऑफिशियल वेबसाइट पे तो ऐसा कुछ मेंशन नहीं किया गया है कि क्या करना है, लेकिन उनसे कॉन्टैक्ट बनाने के बाद मुझे पता चला कि आप वहाँ पे क्लास ट्वेल्थ का, ओके, क्लास ट्वेल्थ जहाँ से पास आउट है उसका मार्कशीट या फिर आप उसका पासिंग सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। क्या चीज़ क्या चीज़? मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट, उसमें से दोनों में से कोई एक आपके पास चलेगा। बिना इस दोनों में के आप प्लीज़ एडमिट कार्ड ना अपलोड करें तो ज़्यादा सही है, क्योंकि पासिंग सर्टिफिकेट एक ही और वैलिडेट वैलिडेट कर देता है आपका कि आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हैं। मार्कशीट तो करता ही है, लेकिन आप एक तरह से अपना दुगना डबल वेरिफिकेशन करा लेते हैं ऐसे। ओके, तो ये है Important documents की लिस्ट। कुछ और एडिशनल डिटेल्स मैं आपको बता देना चाहूँगा कि देखिए सीट एक्सेप्टेंस फ़ीस जो है वो आपकी फिफ्टीन थाउजेंड होंगी for S C S T P W D candidate के लिए, और थर्टी फाइव थाउजेंड होगी general general E W S और O B C N C L के लिए। ओके, और सारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑनलाइन ही होगा। और एक बात याद रखना कि अगर कोई भी क्वेरी रेस की जाती है, कोई भी क्वेरी रेस की जाती है तो उसका जवाब ज़रूर देना। अगर जवाब नहीं दोगे तो तुम्हारी सीट कैंसल। ओके, मीन्स सारे डॉक्यूमेंट, सारे क्वेरी का तुम्हें जवाब देना है और एक से दो घंटे के अंतराल में तुम्हें जो वेबसाइट को है वो बार-बार जाके नोटिफिकेशन अपना चेक करते रहना कि कोई क्वेरी तो नहीं आई, और अगर कोई क्वेरी आती है तो फिर उसका जितना जल्दी हो सके जवाब देना। ओके, और यही लिखा गया हुआ है कि आपको जवाब देना होगा, और अगर कोई क्वेरी रेज की आती है नहीं जवाब देंगे तो फिर आपका सीट भी कैंसिल हो सकता है। और उसके बाद है कि फॉल्स डॉक्यूमेंट, मतलब कि अगर आपका सर्टिफिकेट नंबर या फिर कुछ कोई भी ऐसे पॉइंट पे उन्हें लगता है कि आप उनके साथ फॉर्जरी कर रहे हैं तो फिर आपका सीट कैंसिल हो जाएगा। यहाँ सीधा सीधा लिखा हुआ है कि allotted seat will be cancelled. और फिर जब आपका वेरीफाई हो जाता है कि हाँ आपका सारे दस्तावेज सही हैं तो फिर अपना सीट कन्फर्मेशन लेटर आप वहाँ से, प्रोविजनल सीट कन्फर्मेशन आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आगे के प्रोसेसेस के लिए। और सीट अपग्रेडेशन के लिए फ्रीज फ्लोट स्लाइड, उसके लिए भी मैंने आपको बता दिया है, आप चाहे तो चैनल पे जाके videos देख सकते हैं। और अगर आपको सीट अपग्रेड करना हो या फिर अगर आपको फ्रीज़ करना हो तो आप फ्रीज़ कर दीजिएगा, लेकिन बहुत सोच समझ के फ्रीज़ कीजिएगा, उससे अच्छा होगा कि आप फ्लोट ही करें तो बहुत सही है। और ये एक कुछ Important गाइडलाइंस हैं जो कि मैंने आपको बता दी। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। सो प्लीज़ अगर बहुत अच्छा आपको समझ में कुछ भी समझ में आया हो तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, और अगर आपको नहीं समझ में आया हो या फिर ख़राब लगा हो वीडियो तो यार प्लीज़ कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या अच्छा नहीं लगा, मैं उसमें सुधार करने की कोशिश करूँगा। So that's all for today, thank you everybody.